हेलो ब्यूरिफुल बीपल वेल्कम चूल लगनो लुकर्स आज हम बात करने वाल हैं कैसे ब्राइंट के जिसके बारे में ना आपने सुना होगा ना जिसकी चीजें आपने ऐसे देख रखी होगी हाला कि मैं कभी कभी यह सोचता हूं कि कुछ ऐसे ब्राइंट हैं जो काफी म आज मैं रिव्यू और डीटेल रिव्यू करने वाला हूँ समराट के स्टेलने स्टील कैसरोल विंटर सीजन के यह कैसरोल जो है वो काफी हल्प करेंगे खाने को गरम रखने में बॉक्स पैकेजिंग काफी लाजवाब है और मैं आपको बता दूँ यह जो समराट कंपनी ह है कि किसी एक बहुत ही अच्छी और जानीवानी कंपनी से जुड़ हुई है सिफ यह जो समराट का रेजिस्टर कंपनी है यह आपको सिमिलर प्रोड़क्ट देगी बट बहुत ही कमदाम में तो यह मुझे सुनने में आया था तो मुझे लगा जरूर इस ब्रांट को इंट और 5 लीटर की प्रोड़ की साइजदें मिलते हैं जो कि मुझे लगता है कि काफी अच्छे साइज़मेल का का DAVID की नॉमली 500 ठीक्था क्वालिटी की दे देते हैं और यहां पे आपको तीन कैसरोल मिलेंगे प्योर स्टेलने स्टील के और 100% इसमें स्टील का ही यूज किया गया है कहीं भी प्लास्टिक का यूज नहीं किया गया है तो चलिए एक एक करके अगर देखा जाए तो बॉक्स पैकेजिंग म और इसके बाद इंतजार करिएगा थोड़ा सा और इस वीडियो में क्यूंकि इसकी प्राइसिंग भी काफी शॉकिंग है मैंने कितने का लिया आपको बताऊंगा तो चलिए एक के करके डिसकस करते हैं तो यहां पर यह कैसरोल मिल जाता है वन लीटर के पैसिटी का और मैं इस कैसरोल की खासेद आपको बता दूँ नॉमली आपको कैसरोल गहरे कैसरोल नहीं मिलते हैं मता कैसरोल की डेप्थ जादा नहीं होती है और थोड़ा तविद जादा होती बड़ यहां पर गहरा कैसरोल मिलता है मैं आपको बता दूँ यह कैसरोल दही जमाने के लिए बह बहुत जादा अच्छी लग रही है अगर स्टील की कॉलिटी की यहां पर बात करी जाए तो यहां पर बहुत अच्छा इंसुलेशन मिल जाता है एक अच्छी डेप्ट मिल जाती है मेरे को गहरे कैसरोल इसलिए भी पसंद आते हैं उसमें जादा दिर तक गरम बना रहता है और उसी के साथ साथ यह स्पेस भी काफी नहीं लेते हैं और चलिए सबसे पहले इस कैसरोल को अगर दिखा दिया है तो इसकी लिड़ भी साथी साथ अन्बॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं आखिर इसकी फिनिशिंग कैसी दी हुई है तो यहां पर इसकी फिनिशिंग की भी देख लेते हैं तो यहां पर यह देखिए हमने close कर लिए और बिल्कुल भी कहीं से भी इसमें मुझे नहीं लग रहा कि कहीं ऐसी कोई कमी है और साथ ही साथ देखिए सम्राट का मार्कप भी धाता है're registered company है made in India है और high quality steel है तो यह जो जो casserole आपको दिखा रहा हो यह छोटे size का है इसके बाद आजाते हैं medium size तो यहां पर यह 1.5 लीटर का इसके बाद सेट में मिलता है आपको 1.5 लीटर का इस सब से ज़्यादा important casserole है क्योंकि 1.5 लीटर बड़ी families में small size families में भी एक काम आते हैं तो यह भी casserole के अगा finishing दिखाऊं तो अंदर का surface काफी smooth है बाहर का surface काफी smooth है नीचे की तरफ से पूरी complete branding के साथ आता है तो यह चीज मेंने को काफी अच्छी लगी इसको भी cleaning अराम से हो जाएगी कहीं भी जोड़ नहीं है easily यह आप clean भी कर सकते हैं और इतना heavy insulation यहाँ पर आपको देखने को मिलता है तो insulation heavy होने की वज़े से jointless होने की वज़े से यहाँ पर हमें फाइदा मिल जाता है cleaning में एक बात का ध्यान रखेगा काफी लोग इसमें confused हो जाते हैं और इसको जब भी यह खराब होते हैं सबसे common reason मैंने देखा है कि made हो गई या किसी को अगर knowledge नहीं है या पता नहीं है तो वो इसको gas stove में चड़ा देते हैं और फिर classroom खराब हो जाते हैं काफी ऐसे cases मैंने देखे हैं तो इस बात का जरूर ध्यान रखेगा यह dishwasher में भी नहीं धुले जाते हैं काफी लोग distortion में डाल देते हैं बड़ कहीं न कहीं long term usage पे कभी न कभी दिक्कत कर सकते हैं तो इस चीज का जरूर ध्यान दीजेगा और यहां पर यह देखे यहां पर भी आपको branding मिल जाएगी और size के साथ साथ जो depth का ratio दिया हुए काफी लाजवाब यह देखे अगर इसक किसी न किसी brand के साथ इसको compare जरूर करूंगा फिर आपको इस समन में कि कुछ चीजे इसमें वाकई काफी अच्छी दी हुई है जैसे कि अगर मैं एक किसी brand का नाम तो नहीं लोगा बट एक बहुत ही famous brand जिसमें यहां पर आपको bidding देखने को मिल जाती है क्योंकि कभी भी हा पानी भर के रख दीजे और 6 गंटे बात के आसपास open करिए तो मेरे कैसरोल में तो मुझे गरम ही मिलता है पानी से आप चेक कर सकते हैं इसको तो यह मुझे लगता है कि अगर कोई भी food material है और सर्दी के सीजन में 3 गंटे तो अराम से इसमें गरम हा गरम बना रहेगा अग को बता दू कहीं न कहीं यहां पर साइड में लॉक में जो फिनिशिंग है कुछ एकाट कैसरों ने मुझे देखने को लगी तो थोड़ा सा फिनिशिंग मेरे को 19 लगी बड़ी है कि अगर प्राइस की मैं बात करूं तो यह मुझे काफी जादा पसंद आया है अगर हम यहा के कैसरों लेना चाहते हैं तो एक बहुत सारे अच्छे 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 ब्रांड्स आते हैं जिसको आप ऑनलाइन भी ट्राइ कर सकते हैं और काफी जादा क्या होता है कुछ ऐसे प्रोडक्स होते हैं जो similar manufacturer क्या manufacture होते हैं फिर बात में डी ब्रांडिंग होती है तो यह इन सब चीजों में ना पढ़ गए मेरे को लगते है कि कुछ ऐसे ब्रांड से मैं जरूर देखने चाहिए बस यह है कि कुछ चेकपॉइंट जरूर जरूरी होते हैं कि सबसे इंपॉर्टन है कि कोई नया ब्रांड आप ट्राइब कर रहे हैं तो सबसे पहले उसकी साइड क आप बंध हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं बहुत ज्यादा ताकत तो यह लग रही है ऑ्लग ऑने पर दिजयं esperar हैं पैसा सकते हैं और healthy kitchen में एक healthy utensil आप ला सकते हैं तो अगर इस type की वीडियो आपको पसंद आई है और आप चाहते हैं इस type के products को purchase करना तो कुछ products के buy link में आपको नीचे description box में दे दिये हैं जिसको completely आप खरी सकते हैं all India के लिए और अगर आपको इस type की वीडियो और भी चाहिए आपको चाहिए कि मैं कुछ ऐसे नए ब्राइंट और इंट्रिद्यूस करता रहा हूँ तो जरूर इस वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलिएगा रीजन यह होता है क्योंकि हर तरीके के ब्राइंट हम कोशिश करते हैं कि आप तक पहुचा दें कि आप उसको पॉचेस करके अपने किचिन को और घर को हिलदी बना सकें तो थैंक यू सो मॉच कीप सबोर्टिंग आस